विस्तारा के पायलट्स को पायलट के दो संगठन का समर्थन मिल गया है। संगठनों ने कहा है कि विस्तारा के पायलट की ओर से उठाई गई समस्याएं एक एयरलाइन कंपनी का मामला नहीं है, बल्कि टाटा समूह की सभी विमान इकाइयों से जुड़ा एक मामला है। इंडियन कमर्शियल पायलट एसोसिएशन और इंडियन पायलट गिल्ड ने टाटा समूह के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन को लिखे पत्र में समूह से पायलटों के साथ सार्थक बातचीत शामिल होने का आग्रह किया। चेयरमैन जी को जब बुलाया जा रहा है तो इसका मतलब संकट गहरा रहा है क्या?
विस्तारा का संकट थोड़ा गहरा दिखाई दे रहा है। और अगर आप ध्यान से देखें कि जिस दिन से डीजीसीए ने पायलटों को रियायत सुविधा देने की और आराम देने के नियमों पर अमल को, क्रियान्वयन को टाल दिया, उस दिन के बाद से पायलटों का विरोध एक तरह से फूट पड़ा है। अब जो मामला विस्तारा के पायलट्स और प्रबंधन के बीच में है, उसमें कई महत्वपूर्ण मुद्दे हैं। जैसे उनका एक कहना है कि उन्हें सत्तर घंटे का फिक्स्ड टाइम दिया जाए और उसके हिसाब से उन्हें पैसा दिया जाए चलाने का। उनका कहना है कि उनकी छुट्टियां ना रोकी जाएं, उनके रोस्टर्स ना बदले जाएं, जिस रोस्टर पर उनको लगाया गया अचानक वहां से हटाकर दूसरी जगह ना लगाया जाए, उन्हें रेस्ट पीरियड नहीं मिल रहा है। देखिए वही बात है जो कि डीजीसीए ने इस कानून को, जिस व्यवस्था को आगे के लिए बढ़ाया था, जिसको लागू करने से। और इसके अलावा पायलट्स की ड्यूटीज़ ना बढ़ाई जाएँ, उन्हें मैक्सिमम ड्यूटी करने के लिए ना कहा जाए। क्योंकि विस्तारा के के पायलट संगठित होकर अब एयर इंडिया की की स्टाफ यूनियन भी उनके साथ आ गई और वो भी इनके उन, ये दिख रहा है। बाकी एयरलाइंस शुभम अब हीट महसूस करने लगी हैं, क्योंकि पायलट तो सब जगह हैं और एक ही जैसे काम कर रहे हैं। तो स्पाइस और इंडिगो जैसी जगहों पर भी इसका दबाव पायलट्स के तौर पर दिखाई दे रहा है और इसलिए एविएशन सेक्टर में ये क्राइसिस थोड़ी गहरी होती दिखाई दे रही है। पायलट्स के, के साथ प्रबंधन के विवाद भारत के एविएशन सेक्टर का की पुरानी समस्या है और इससे पहले भी ऐसा होता रहा है। और जो मांगे आपको जो विस्तारा के के आंदोलित पायलट कर रहे हैं, लगभग ऐसी ही समस्याएं, ऐसी ही चुनौतियां बाकी एयरलाइंस के पायलट्स के सामने भी हैं। तो देखना होगा कि ये परिस्थिति किस किस समय तक चलती है। अभी कोई समाधान निकलता नहीं दिख रहा है। इस बीच फ्लाइट में डिसरप्शन से उड़ानें बंद हैं, रुकी हुई हैं और किराए आसमान पर हैं।